नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। पश्चिम बंगाल की राजनीति कैसी है ये आप भली भांति जानते हैं, क्योंकि देखिए वहां पर राजनीति कहीं ना कहीं लोगों की जान लेकर और जान देकर के की जाती है और यही वजह रही कि एक बार फिर से जान लेने की एक कहानी सामने निकल करके आई है। आपको बता दें कि suvendu adhikari जो कि बीजेपी के नेता हैं और उन्हीं ने एक कार्यक्रम का आयोजन किया जिसमें कंबल वितरण था। वहां पर जनता को जो है कंबल वितरण करने पहुंचे, लेकिन तीन महिलाओं की जान जो है वो चली गई उस दौरान। कैसे गई, चलिए अब आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। देखिए दरअसल पश्चिम बंगाल में जो है यहाँ पर राजनीति ऐसी है कि बीजेपी वर्सेस टीएमसी देखा जाता है और एक दूसरे पर भारी पड़ने के लिए राजनीति करी जाती है। और देखिए यहाँ पर जाहिर सी बात है कि कभी टीएमसी जो है आयोजन करती है तो कभी बीजेपी आयोजन करती है। इसी तरीके का एक आयोजन भी हुआ और ये आयोजन किया गया suvendu adhikari की तरफ से और इस आयोजन में कंबल वितरण करना था, लेकिन वितरण के दौरान यहाँ पर मंच से जब यहाँ पर उन्होंने संबोधित किया जनता को और संबोधन के दौरान जब वो वहां से निकल गए तो उसी बीच में जैसे ही जनता मंच पर पहुंची भगदड़ मच गई। भगदड़ ऐसी कि इतनी तेज की भगदड़ थी कि तीन महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गई। महिलाओं की मौत के बाद से जो है लगातार यहाँ पर जो है अनुशासनहीनता की कहानी गाई जा रही है, चाहे वो suvendu adhikari की तरफ से हो, चाहे वो टीएमसी नेता की तरफ से हो। टीएमसी लगातार बीजेपी के ऊपर जो है आरोप लगा रही है, suvendu adhikari के ऊपर आरोप लगा रही है कि ये कैसे नेता हैं जिनके कार्यक्रम में पहुंचने वाले लोगों की मौत हो रही है और कई सारे गंभीर आरोप भी इसके साथ ही लगाए और हत्यारे तक का जो टैग है वो भी suvendu adhikari को दिया गया। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं suvendu adhikari की, तो उन्होंने इस मामले पर अपनी प्रतिक्रिया दी और उन्होंने साफ जाहिर किया कि मैं इस मामले पर कोई राजनीति नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि वहां पर जो लोगों के साथ घटना हुआ मैं उन लोगों के साथ संवेदना रखता हूं, लेकिन मैं यहाँ पर ये चीज़ जारी करना चाहूँगा कि यहाँ पर जब मैं पहुँचा था, जब मैंने इस सभा को संबोधित किया था, उस दौरान कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन जब मैं वहाँ से निकल गया तो पुलिस बल को वहाँ से हटा लिया गया था और उसके बाद जो है ये भगदड़ मच गई। देखिए जाहिर सी बात है कि जब तक नेता रहते हैं तब तक तो भगदड़ नहीं मचती है, लेकिन जब नेता वहाँ से चले जाते हैं तो पुलिस प्रशासन भी इतनी शांतिपूर्ण तरीके से वहाँ से निकल जाती है कि किसी को कुछ पता नहीं चलता और इस तरीके का जो घटना है वो हो जाता है। लेकिन ऐसे घटना को देखने के बाद आप लोग के क्या तर्क है, क्या बीजेपी के जो नेता कह रहे हैं वो सही है, जो टीएमसी आरोप लगा रही है क्या वो सही है, क्या जनता का दुख जो है वो नेताओं की राजनीति के ऊपर पहुंच गया है या उसके निचले स्तर पर है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए spn9news।